rahul gandhi की bharat jodo yatra से आहत BJP अपने नापाक मंसूबों को पूरा करने के लिए कांग्रेस पार्टी को तोड़ने में लग गई है। इसी का नतीजा है कि Goa में BJP ने कांग्रेस के आठ विधायकों को तोड़कर अपनी पार्टी में शामिल कर लिया है। लेकिन इसी के साथ BJP का असली चेहरा भी सामने आ गया है। खबरों के मुताबिक BJP ने करप्शन के मामले में जांच का डर दिखाकर कांग्रेस विधायकों को तोड़ा है। क्या है पूरी खबर, देखते हैं ये रिपोर्ट।
Goa में बुधवार को BJP ने विपक्षी पार्टी कांग्रेस के आठ विधायकों को तोड़कर अपनी पार्टी में शामिल कर लिया। राज्य के पूर्व CM Digambar Kamat और विधानसभा में नेता प्रतिपक्ष समेत आठ कांग्रेस विधायकों ने BJP का दामन थाम लिया। इसके बाद कांग्रेस नेताओं ने जहां एक तरफ भारतीय जनता पार्टी पर जोरदार हमला बोला, तो वहीं दूसरी तरफ उन्होंने इस बात की आशंका भी जताई कि उन्हें लालच या फिर जांच एजेंसी का डर दिखाकर तोड़ा गया। कांग्रेस के सीनियर नेता Jairam Ramesh ने BJP को आड़े हाथों लेते हुए कहा था कि bharat jodo yatra की सफलता की वजह से BJP डर गई है। उन्होंने ट्वीट कर कहा था कि bharat jodo yatra की सफलता के कारण BJP ने ऑपरेशन कीचड़ को तेज कर दिया है। जून में भी ऐसी खबरें आई थी कि कांग्रेस विधायक BJP में शामिल हो सकते हैं। इससे ठीक एक महीने पहले Goa count and country planning मंत्री विश्वजीत राणे और विधानसभा में विपक्ष के नेता लोबो ने उत्तरी Goa योजना और विकास प्राधिकरण को लेकर एक दूसरे पर कई आरोप लगाए थे। प्राधिकरण ने दो होटलों में उल्लंघन के मद्देनजर Michael Lobo और दूसरे विधायकों को कारण बताओ नोटिस जारी किया था। इन होटलों में लोबो की हिस्सेदारी है। तब लोबो ने कहा था कि उन्हें निशाना बनाया जा रहा है। लोबो और राणे के बीच महीनों से तनाव चल रहा था। पिछले विधानसभा सत्र के दौरान राणे ने कहा था कि वो उत्तरी Goa योजना और विकास प्राधिकरण के अध्यक्ष के रूप में अपने कार्यकाल के दौरान कथित तौर पर लोबो ने जो गड़बड़ियां की हैं उसका पर्दाफाश करेंगे। BJP लगातार कांग्रेस के विधायकों के खिलाफ जांच एजेंसियों के इस्तेमाल का डर दिखा रही है। शायद यही वजह थी कि Michael Lobo डर गए। Michael Lobo ने BJP की साजिश में शरीक होकर कांग्रेस के बाकी विधायकों को भी इसमें शामिल कर लिया। Goa में BJP के इस खेल से साफ है कि वो राहुल की यात्रा से काफी डरी हुई है। db live की रिपोर्ट।